नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल successplace में। इस वीडियो में हम बात करेंगे डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स के बारे में, क्या आपका उसमें स्ट्रेटेजी होना चाहिए, क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, Positional trading करनी चाहिए, क्या वो स्टॉक्स यहाँ से आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। इन सारे बातों को हम डिस्कस करेंगे Zerodha के चार्ट पर। अगर अभी तक आपने Zerodha में अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Zerodha में अकाउंट ओपन कर लीजिए। आप जो है Zerodha में जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हैं। जीटीटी ऑर्डर जो कि आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर होगा, टारगेट होगा, मतलब आप Positional trading करते हैं, स्विंग ट्रेडिंग करते हैं या आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसमें भी आप स्टॉप लॉस और टारगेट लगा सकते हैं। इसलिए Zerodha में जरूर अकाउंट ओपन कर लीजिए। Zerodha इंडिया का नंबर वन Broker है और ये आपको मात्र बीस रुपया पर ट्रेड चार्ज करता है Intraday में, Delivery में कोई चार्ज नहीं करता है। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जरूर अकाउंट ओपन कर लीजिए। तो हमारा जो पहला स्टॉक्स है आज का वो है Reliance इंडस्ट्री। Reliance इंडस्ट्री में जो टू हंड्रेड डे का ई एम ए है, ये ब्लू लाइन हमारा टू हंड्रेड डे का ई एम ए है, तो ये टू हंड्रेड डे के ई एम ए पे बार बार आता है, सपोर्ट लेता है और वापस बाउंस बैक करता है। अगर ये फिर से यहाँ पर देख लीजिए, ऊपर जो हमारा फिफ्टी डे का ई एम ए है, फिफ्टी डे के ई एम ए को बार बार ये रेसिस्टेंस बना रहा है और यहाँ धीरे धीरे देख लीजिए इसका रेंज जो है नैरो होते जा रहा है। यहाँ पर रेंज काफ़ी बड़ा था शुरुआत में, धीरे धीरे ये रेंज जो है कम होते जा रहा है। तो अगर ये ऊपर की ओर ब्रेकआउट दिया, मतलब ये जो फिफ्टी डे का ई एम ए है ये ट्रेंड लाइन बन चुका है, रेसिस्टेंस का ट्रेंड लाइन, अगर इसको ब्रेक करता है तो फिर आगे आपको एक बड़ा मोमेंटम इस स्टॉक में देखने मिल सकता है। तो ये अभी इस रेंज में है, फिफ्टी डे का ई एम ए और टू हंड्रेड डे का ई एम ए जो इसी रेंज में ये मूव कर रहा है ऊपर और नीचे। किसी भी और या तो नीचे ब्रेक करता है तो आप नीचे के लिए इसमें जा सकते हैं ट्रेडिंग के लिए, अगर ऊपर ब्रेक करता है तो ऊपर के लिए ट्रेडिंग के लिए Positional trading, स्विंग ट्रेडिंग, काफ़ी लोग इसके बारे में कमेंट करते हैं। अगर ये यहाँ से ये फाइव परसेंट टेन परसेंट आपको रिटर्न दे रहा है, बस आपको इससे एग्जिट कर जाना है, मतलब इसको बेच करके निकल जाना है। तो यही Positional trading और स्विंग ट्रेडिंग है कि जब तक तेजी बनी रहेगी हम इस स्टॉक में बने रहेंगे, जैसे देखेंगे तेजी खत्म हो गया स्टॉक से हम एग्जिट कर जाएंगे। तो चार्ट काफी सॉलिड बन रहा है Reliance का। जैसे यहाँ फिफ्टी डे के ई एम ए को ब्रेक करता है आपको बस इसमें इन्वेस्ट हो जाना है, मतलब स्टॉक को खरीद लेना है। जैसे जब तक तेजी बना रहेगा तब तक इन्वेस्टेड रहना है। और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है एस I P start कर दीजिए। अगर यहाँ से नीचे ब्रेक करता है आप नीचे एस I P करेंगे, ऊपर जाता है तो ऊपर के प्राइस पे एस I P करेंगे। तो काफी बेहतरीन स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, अपने पोर्टफोलियो में Reliance हमेशा के लिए रहना चाहिए। उसके बाद थ्री आई इन्फोटेक है। थ्री आई इन्फोटेक आज सर्किट देख सकते हैं ओपन हुआ है। कल भी थोड़ा सा इसमें ट्रेडिंग हुआ था, वॉल्यूम यहाँ आप देख सकते हैं हर दिन काफी कम वॉल्यूम था इसमें, लेकिन आज वॉल्यूम इसमें काफी बढ़ा है, सेलिंग वॉल्यूम, कल बाइंग वॉल्यूम काफी बढ़ा था इसमें। तो आज सर्किट ओपन हो चुका है, जो बाय नहीं कर सके हैं तो छोटी क्वांटिटी आप इसमें बाय कर सकते हैं। बस छोटी क्वांटिटी लेना है, ज़्यादा नहीं। ऐसे जो छोटे स्टॉक्स होते हैं पैनी स्टॉक्स में कम ही क्वांटिटी बाय करते हैं और उसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। उसके बाद जो अगला स्टॉक है फूड्स इन।
ये काफ़ी मतलब लोग इसमें इन्वेस्ट करने के लिए सोचते हैं। तो ये स्टॉक देख लीजिए, ये स्टॉक जो है काफ़ी दिनों से इसी रेंज में है, मतलब ऊपर का जो इसका प्राइस है वो सिक्सटी फाइव रुपीज़ है और नीचे जो इसका रेंज है वो है फोर्टी फाइव रुपीज़। इसी रेंज में ये काफ़ी समय से है, जून से लेकर के अभी तक इसी रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। अगर आपने इसमें इन्वेस्ट किया है तो फिर बने रहिए, अगर नीचे आता है तो और ज़्यादा आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर कोई ट्रेडिंग के लिए ले रहे हैं तो इसको ऊपर निकलने दीजिए सिक्सटी फाइव रुपीज़ से ऊपर, और फिर आपको चार्ट पर देख करके एकदम आराम से इसमें जो है पोजीशन बनाना है। इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे बेहतरीन मौका होता है। आपको हमने पहले भी बताया टू हंड्रेड डे का ई एम आई के नीचे आए तो आप इसमें बाय ऑन डिप्स करें। टू हंड्रेड डे के ई एम आई यहाँ पर देखते हैं, ये स्टॉक यहाँ पे भी आया था, यहाँ पे भी आया था, तो काफ़ी समय ये टू हंड्रेड डे के ई एम आई के नीचे ट्रेड कर रहा था, वहाँ पर आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते थे। और जैसे ऊपर के प्राइस पर जाता है तो आप इसे सेल कर सकते हैं। एकदम सिंपल लॉजिक लगाना है। उसके बाद बायोफिल केमिकल, काफ़ी लोग इसमें कमेंट करते हैं कि सर हम इस प्राइस पर बाय किए हैं, इस प्राइस पर बाय करें किए हैं, क्या करें क्या करें, क्या करना चाहिए हमें, स्ट्रेटेजी बताइए। तो दोस्तों इस तरह के स्टॉक्स जब देख सकते हैं, ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था मात्र टेन रुपीज़ के आसपास, उससे भी नीचे, तो आप इस तरह के स्टॉक्स में हायर प्राइस पर क्यों बाय करेंगे? कोई लॉजिक ही नहीं बनता है। चार्ट को देखना सीखिए। आप गूगल में सिंपली सर्च कीजिए कंपनी का नाम, उसके आगे शेयर लिख लिख दीजिए बायोफिल केमिकल शेयर, आगे शेयर लगा दीजिए, सर्च करेंगे चार्ट निकल जाएगा। देख लीजिए कंपनी का शेयर प्राइस छः महीना पहले कहाँ था, अभी कहाँ है। अगर हायर प्राइस पे है तो उसमें इन्वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि मार्केट भी हाई प्राइस पे है, स्टॉक भी हाई प्राइस पे है, तो करेक्शन आएगा तो फिर आप पैनिक होने लगेंगे कि क्या करें क्या करें। और इस कंपनी के फंडामेंटल्स को पहले देखें, क्या इसका जो शेयर प्राइस है two hundred rupees, three hundred rupees, one hundred fifty rupees, क्या कंपनी के फंडामेंटल्स के अनुसार इस कंपनी का शेयर का प्राइस इतना होना चाहिए या नहीं। अगर कंपनी का शेयर प्राइस वास्तव में वन फिफ्टी रुपीज़ होना चाहिए तब आप इन्वेस्ट कीजिए, अदरवाइज अवॉइड कीजिए। बहुत सारे स्टॉक्स हैं, पाँच हज़ार कंपनियां stock market में लिस्टेड है, बस उसमें से आपको दस बीस कंपनियां चुनना है इन्वेस्ट करने के लिए। सारे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने के लिए मत सोचिए, बस आपको अपना दस से बीस स्टॉक होना चाहिए जिसमें आप इन्वेस्ट करने के लिए सोचेंगे। अगला है हमारा जेनिथ हेल्थ केयर। इसमें भी काफ़ी लोग कमेंट करते हैं सर आप इसमें क्या इन्वेस्ट करें, काफ़ी स्टॉक भाग रहा है। दोस्तों ये बता दें ये स्टॉक मात्र जो है कुछ पैसे का हुआ करता था और फार्मा सेक्टर के जितने भी पैनी स्टॉक है सब में गजब की तेजी देखने मिल रहा है। और यहाँ पर देख लीजिए बाइंग का वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, मतलब लगातार बाइंग हो रहा है। अगर आप भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कुछ क्वांटिटी इसमें बाय कर सकते हैं। बस ए एम ओ ऑर्डर लगाना है। ए एम ओ ऑर्डर तीन बज के तीस मिनट पर मार्केट बंद होता है, तो अगले दिन के लिए आप Zerodha में आसानी से A M O order place कर सकते हैं। जितना जल्दी प्लेस करेंगे उतना जल्दी आपका बाइंग हो जाएगा, बस आप इन्वेस्ट हो जाएंगे। फिर अगर लोअर सर्किट लगा तो पैनिक मत होइएगा, तो इसलिए छोटे क्वांटिटी बाय कीजिए। अगर आपके पास एक लाख रुपया है तो पाँच सौ रुपया लगा दीजिए, बस देखते रहिए क्या होता है इस स्टॉक में। अगला है हमारा सुबेक्स लिमिटेड। कल इस पे हमने वीडियो बनाया था कि आप इसमें इन्वेस्ट मत कीजिए क्योंकि प्रमोटर्स का स्टेक इस कंपनी में पूरी तरह से गायब है। तो जिस कंपनी में प्रमोटर का स्टेक है ही नहीं, कंपनी प्रॉफिट में है ही नहीं, तो उस कंपनियों को अवॉइड कीजिए। बहुत सारी डेट फ्री कंपनियां हैं, प्रॉफिट मेकिंग कंपनियां हैं, उसमें इन्वेस्ट करने के लिए हमेशा सोचिए। अगला स्टॉक है हमारा बिरला सॉफ्टवेयर। दोस्तों काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है। इसमें मैंने तीन साल पहले भी इन्वेस्ट किया था, लेकिन उस समय मेरा निगेटिव रिटर्न होने के कारण मैं इसको एग्जिट कर दिया था। लेकिन इस बार फिर से मैंने इसको बाय किया था Positional Trading के लिए और मैं इसमें प्रॉफिट बुक करके निकल गया। लेकिन दोस्तों हमने यहाँ पर ही प्रॉफिट बुक कर लिया था, यहाँ पर एक सौ सत्तर पर। उसके बाद देखते हैं ये स्टॉक यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ तेजी के बाद और फिर से इसमें ज़बरदस्त मोमेंटम देखने मिला। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है। अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किए हैं तो ये काफ़ी मतलब नीचे के प्राइस पर मिल रहा था फिफ्टी फाइव रुपीज़ पर जो हमारा गिरावट आया था उस समय। तो दोस्तों अगर आप इसमें यहाँ पर बाय किए थे तो काफ़ी बेहतरीन है, लॉन्ग टर्म के लिए बने रहिए। अगर कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं, काफ़ी बेस्ट समय है अभी प्रॉफिट बुक करने का। तो जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है बने रहिए, काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है। ये अपने ऑल टाइम हाई के लगभग करीब आ चुका है। इसका ऑल टाइम हाई है थ्री हंड्रेड इलेवन रुपीज़। अगर ये यहाँ से ऊपर निकलता है, अगर यहाँ से ये ऊपर निकलता है तो काफ़ी बेहतरीन मोमेंटम आपको देगा। तो जो भी प्रॉफिट बुक करना चाहे प्रॉफिट बुक कर लीजिए, यहाँ से थोड़ा करेक्शन भी आ सकता है। और जो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड हैं तो इन्वेस्टेड रहिए, या जो भी Positional Trading के लिए लिए हैं प्रॉफिट बुक करना नहीं चाहते हैं तो स्टॉप लॉस को ऊपर बढ़ा लीजिए। आप जो आपका स्टॉप लॉस होगा वो देख लीजिए यहाँ से ऊपर होगा आपका। अभी जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो two hundred twenty five rupees का होना चाहिए। Two hundred twenty five rupees पर अपना स्टॉप लॉस लगा लीजिए कि स्टॉप लॉस हिट करता है तो वहाँ निकल जाएंगे। और यहाँ से अगर अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है तो फिर एक गजब का मोमेंटम, गजब की तेजी इसमें देखने आपको मिलेगा। अगला स्टॉक है हमारा I D F C. I D F C first bank का ये पेरेंट कंपनी है, याद रखिए ये भी कंपनी काफ़ी सॉलिड है। ये मतलब I D F C mutual fund है उसकी भी होल्डिंग कंपनी है, I D F C first bank की भी पेरेंट कंपनी है। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन ये स्टॉक है। ये स्टॉक जब एटीन रुपीज़ का हुआ करता था, नाइनटीन रुपीज़ का, उसी समय मैंने बताया था ये काफ़ी एक बेहतरीन रिटर्न देगा, मल्टी बैगर रिटर्न देगा आने वाले समय में। जो भी यहाँ पर इन्वेस्ट किए होंगे एटीन रुपीज़ पर काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में होंगे। तो दोस्तों वीडियो को रेगुलर देखिए और वीडियो को पूरा देखिए तो आपको अच्छा खासा स्टॉक यहाँ पर मिलेगा। मार्केट पे काफ़ी अच्छे अच्छे बेहतरीन स्टॉक है, डेप्ट फ्री स्टॉक है, तो आप उस तरह के पैनी स्टॉक में मत फंसिए जो कि कर्ज से लदी हुई कंपनी है। जो कंपनियां कर्ज मुक्त है, डेट फ्री है, उस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए। तो ये काफ़ी सॉलिड स्टॉक है, अट्ठारह उन्नीस रुपये के स्टॉक था और अभी आप देख लीजिए फोर्टी फोर रुपीज़ तक ये स्टॉक आ चुका है। यहाँ से तेजी आगे देखने मिलता है तो फिर आपको एक गजब मोमेंटम यहाँ से देखने मिलेगा। अगला है यस बैंक। यस बैंक में अभी आप देखिए इसका डेली चार्ट पे तो यस बैंक यहाँ पर लगातार कंसोलिडेट हो रहा है और यहाँ पर कंसोलिडेशन के बाद अगर ये ऊपर की ओर मोमेंटम दिखाता है तो फिर आप इसमें Positional Trading के लिए बाय कर सकते हैं। जो लॉन्ग टर्म के लिए है तो बने रहिए, अभी ये लॉन्ग टर्म के लिए बेहतरीन मौका, आप जो है अपना एस I P करते रहिए इसमें। और इसमें काफ़ी सारे टारगेट दिखा रहे हैं, फोर्टी रुपीज़ आएगा, लेकिन फोर्टी रुपीज़ तभी जाएगा जब ये अपना जो है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ को क्रॉस कर जाता है। जब ये ट्वेंटी फाइव देख सकते हैं टू हंड्रेड डे के ई एम ए को क्रॉस करेगा तब बड़े बड़े जो प्लेयर्स हैं वो यहाँ पर एंट्री होगा। जब बड़े बड़े प्लेयर्स एंट्री करेंगे तो आपको काफ़ी मतलब मोमेंटम इस स्टॉक में देखने मिलेगा। तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ क्या बोले, यहाँ पर देख लीजिए टू हंड्रेड डे का ई एम ए जो है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास है। तो इसको जब क्रॉस करेगा तो बड़े बड़ा जो प्लेयर है वो इसमें इन्वेस्ट करना चालू करेंगे, मतलब उसमें पोजिशन बनाना चालू करेंगे, तो एक गजब का तेजी इसमें देखने मिलेगा। तो वेट कीजिए ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आने का। उसके बाद अगला है हमारा बेकरांगी। बेकरांगी काफ़ी बेहतरीन शेयर था, पहले ये स्टॉक काफ़ी हाई प्राइस पर ट्रेड करता था, लेकिन एक इसमें फ्रॉड का न्यूज आने के कारण ये स्टॉक देख लीजिए कहाँ से कहाँ आ गया। ये स्टॉक हुआ करता था फाइव हंड्रेड रुपीज़ का और वहां से ये स्टॉक एक पैनी स्टॉक बन चुका था। लेकिन दोस्तों ये कंपनी जो है फंडामेंटली दिख रहा है कि डेट फ्री कंपनी है और कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। तो आप इसमें इन्वेस्ट करने की सलाह तो मैं बिल्कुल नहीं दूंगा, क्योंकि ये स्टॉक जो है जब एक बार फ्रॉड का न्यूज़ आ गया तो दोबारा फिर से क्या ये फाइव हंड्रेड के लेवल को टच करेगा, ये इसमें काफ़ी सारे डाउट्स हैं। क्योंकि कंपनी में पर जब कोई फ्रॉड का इल्ज़ाम लग जाता है तो फिर से वो कंपनी के शेयर को प्राइस को उस लेवल तक जाने में काफ़ी ज़्यादा मतलब कंपनी को दिखाना पड़ेगा, मतलब ट्रांसपेरेंट होना पड़ेगा कंपनी को पूरी तरह से। जब कंपनी पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट रूप से अपना काम दिखाएगी तभी जाकर के इन्वेस्टर का जो रुचि है इसमें बढ़ेगा और कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लगातार डिविडेंड के रूप में इन्वेस्टर को देना पड़ेगा, तब जाकर के आपको इस कंपनी में फिर से शेयर का प्राइस जो उस लेवल पर देखने मिलेगा। और ये देखते हैं कंपनी का शेयर प्राइस कहाँ आ चुका था, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक। यहाँ पर आप नीचे के लेवल पे इसमें बाय करने के लिए सोच सकते हैं, इन्वेस्ट करने के लिए सोच सकते थे। अभी थोड़ा सा अवॉइड कीजिए क्योंकि सेवेंटी रुपीज़ काफ़ी हाई आ चुका है। अगला है हमारा महाराष्ट्र बैंक। दोस्तों इस तरह के छोटे छोटे स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर रुचि रखते हैं। वो कहते हैं कि हम इस कंपनी में क्या इन्वेस्ट करें करें। तो यहाँ पर देख लीजिए स्टॉक बार बार फिफ्टीन रुपीज़ पे आता है, फिफ्टीन रुपीज़ से फिर गिर करके इलेवन रुपीज़ पर आता है, फिर से फिफ्टीन रुपीज़, फिर से इलेवन रुपीज़, बार बार। तो ये अगर फिफ्टीन रुपीज़ सिक्सटीन रुपीज़ को क्रॉस कर जाता है और सस्टेन करता है ऊपर तो एक गजब का तेजी आपको इस स्टॉक में देखने मिलेगा। उसके बाद है South Indian Bank. South Indian Bank ये भी काफ़ी मतलब रिटेल इन्वेस्टर का फेवरेट स्टॉक है, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट करने के लिए इसमें सोचते हैं। देखते हैं छः रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक हुआ करता था, फिर ये जाता है यहाँ पर लगभग आ, मतलब नाइन रुपीज़ नीचे वापस आ जाता था। इस बार थोड़ा सा नाइन रुपीज़ के ऊपर आज क्रॉस किया है, क्या सस्टेन करता है ये देखना होगा।
अगर सस्टेन करता है तो फिर आपको एक तेजी देखने मिलेगा। लेकिन इस तरह के छोटे स्टॉक में आपको छोटे क्वांटिटी ही बाय करना चाहिए। सौ रुपया लगा दें, फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगा दें और इन्वेस्टेड रहे बस। तो पैनी शेयर्स में यही स्ट्रेटेजी आपको होना चाहिए कि छोटा अमाउंट लगाएंगे आप। उसके बाद है बिरला टायर्स। इस स्टॉक में बाय करने के लिए कभी मत सोचें। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर ऊपर के प्राइस में फंसे हुए जो है, काफ़ी लोग कमेंट भी करते हैं सर बिरला टायर में क्या करें क्या करें, लॉस बुक करें क्या करें, होल्ड करें। तब बहुत सारे लोग कमेंट में ही उसको जवाब देते हैं होल्ड करो होल्ड करो, लॉन्ग टर्म में फिर से ये जाएगा। दोस्तों कंपनी के बिजनेस को देखिए, क्या बिजनेस अच्छा है, कंपनी का अगर फंडामेंटल्स अच्छा है, कंपनी प्रॉफिट कर रही है, कंपनी का सेल्स इंक्रीज हो रहा है, तो निश्चित रूप से वो आने वाले समय में फिर से कंपनी का शेयर प्राइस अपने हाइप के आसपास जाएगा। लेकिन अगर कंपनी प्रॉफिट ही नहीं कर रही है, कंपनी का फंडामेंटल्स ही मजबूत नहीं है, तो शेयर प्राइस तो धीरे धीरे डाउन ही जाएगा। अभी जो मार्केट में तेजी है इसमें जो फुद्दू शेयर्स हैं, जिस शेयर का फंडामेंटल से कोई लेना देना नहीं, फंडामेंटल्स बिल्कुल भी नहीं है अच्छा, वो भी स्टॉक्स दौड़ रहे हैं। मतलब अभी मार्केट में जो बुल रैली है उसमें फंडामेंटल से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जैसे वो thousand point two thousand point का मार्केट में करेक्शन आता है तो आपको सारे कंपनियों के फंडामेंटल्स जो दिख जाएंगे कि कौन सी कंपनी की फंडामेंटल्स अच्छी है और किसकी अच्छी नहीं है। तो इसलिए कंपनी के फंडामेंटल्स को देख करके इन्वेस्ट कीजिए, अच्छी कंपनी है उसी में इन्वेस्ट कीजिए। अगला है R B N L, rail Vikas Nigam limited. काफ़ी बेहतरीन एक पी एस यू स्टॉक है और इसका कंपनी का जो शेयर प्राइस था काफ़ी दिनों तक ये देखते हैं ये ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे ट्रेड किया। तो काफ़ी बार हमने बोला इसमें आप चाहे तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड देती है और कंपनी न्यूली लिस्टेड है और आने वाले समय में पी एस यू स्टॉक में आपको तेजी अच्छा खासा देखने मिल सकता है। तो अब अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट करें क्योंकि ये पिछले पाँच दिन में ये स्टॉक देखते हैं ट्वेंटी रुपीज़ के ऊपर जब ये अपना जो ट्वेंटी फोर रुपीज़ था उसको क्रॉस किया तो एक गजब का मोमेंटम देखने मिला। तो अब थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर लीजिए, थोड़ा सा प्राइस जो है फिर से करेक्ट हो रहा है, तो अगर करेक्शन पे नीचे मिलता है तो फिर से आप इन्वेस्ट कीजिएगा। ऐसे यहाँ पर जो गैप अप ओपन हुआ है ये आप सपोर्ट का काम करेगा, तो देखते हैं क्या ये यहाँ पर सपोर्ट लेता है। अगर सपोर्ट लेता है तो यहीं पर आप एस I P करना स्टार्ट करेंगे। तो जो गैप अप ओपनिंग होता है तो ये जो गैप अप होता है ये सपोर्ट का काम करता है। अगर ये सपोर्ट का काम करता है तो फिर यहाँ पर आप एस I P start कर दीजिएगा। अगला है हमारा ट्रीडेंट लिमिटेड। ट्रीडेंट लिमिटेड भी काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है और यहाँ पर देख लीजिए काफ़ी ज़बरदस्त इसमें तेज़ी देखने मिला। तो ये जो बीच का गैप है ये भी एक मतलब सपोर्ट का काम करेगा, तो सपोर्ट काफ़ी अच्छा ये सपोर्ट का काम करेगा। तो जैसे जैसे मतलब आने वाले समय में आपको तेज़ी देखने मिलता है, अगर ये भी सपोर्ट का काम करता है, अगर यहाँ पर प्राइस सपोर्ट लेता है तो आप फिर इसमें एस I P कर सकते हैं। तो ट्रीडेंट भी काफ़ी अच्छा स्टॉक्स है, लेकिन ये सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक हुआ करता था, स्टॉक स्प्लिट करने के कारण छः रुपीज़ का हुआ करता था और पेंडेमिक में गिरावट के कारण छः रुपीज़ से ये थ्री रुपीज़ का आ गया था। अगर वहाँ पर आप बाय किए रहते, काफ़ी बार मैंने बताया भी था, तो काफ़ी बेहतरीन आपका अभी रिटर्न प्राप्त होता। तो अब थोड़ा सा वेट एंड वॉच, अब जो आप बाय करेंगे तो यहाँ छोटे छोटे क्वांटिटी में बाय कर लीजिए, क्योंकि शेयर का प्राइस अपने ऑल टाइम हाई पे है। और यहाँ पर जो गैप अप हुआ है, मतलब गैप अप जो ऊपर ऊपर गया है, ये गैप अगर सपोर्ट का काम करता है तो फिर ये आप यहाँ से एस I P start कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे स्टॉक्स थे इस वीडियो में जिसमें हमने डिस्कस किया क्या आपको करना है। अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चाहे आप पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपने stock market में अपना ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो आप Zerodha के साथ ओपन कर सकते हैं, एंजल ब्रोकिंग के साथ कर सकते हैं। अगर आपको ट्रेडिंग करना है तो एंजल ब्रोकिंग सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, काफी अच्छा मार्जिन देता है। आप हमारे लिंक से एंजल ब्रोकिंग अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। साथ ही साथ Zerodha में चाहे तो आप उसमें कर सकते हैं। Zerodha और एंजल दोनों में आपको बीस रुपया पर ट्रेड चार्ज लगता है और इन डिलीवरी में आपको कोई भी चार्ज नहीं लगता। कोई भी स्टॉक डिलीवरी में लेते हैं आपको कोई भी ब्रोकरेज पे नहीं करना पड़ता है और Intraday में सिर्फ ट्वेंटी रुपीज पर ट्रेड आपको चार्ज लगेगा।